आप लोगों ने एक चीज़ नोटिस की होगी कि आज से कुछ सालों पहले ऑडियंस सिर्फ और सिर्फ एक्टर्स के नाम पर ही फिल्में देखना पसंद किया करती थी, यानी कि फिल्म के पोस्टर के ऊपर किस एक्टर का चेहरा लगा है और उसका स्टारडम कितना बड़ा है, उसी के हिसाब से ऑडियंस उनकी फिल्मों देखना पसंद किया करती थी। मेरा कहने का मतलब है कि 10 से 12 सालों पहले ज़्यादातर ऑडियंस को डायरेक्टर के बारे में कोई नॉलेज ही नहीं होता था, वो सिर्फ और सिर्फ हीरो के नाम पर ही थिएटर में चले जाते थे। लेकिन पिछले कुछ सालों में लोगों ने फिल्मों को डायरेक्टर के हिसाब से भी देखना शुरू किया है और अब लोग फिल्म के हीरो के साथ साथ डायरेक्टर कौन है इस बात का भी पता करते हैं और उसी हिसाब से वो फिल्म से अपनी एक्सपेक्टेशन सेट करते हैं। और इस हिसाब से पिछले कुछ सालों में डायरेक्टर्स ने पूरे तरीके से गेम चेंज कर दिया है और डायरेक्टर्स की पॉपुलैरिटी भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ी है। लेकिन कई बार उन डायरेक्टर्स की पॉपुलैरिटी इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि वो ओवररेटेड लगने लगते हैं और उनकी फिल्में उनकी पॉपुलैरिटी और हाइप के हिसाब से अच्छी नहीं निकलती और फिर ऑडियंस को डिसअपॉइंट होना पड़ता है। तो आज के इस वीडियो में हम उन डायरेक्टर्स के बारे में बात करेंगे जो अब थोड़े से ओवररेटेड लगने लगेंगे और साथ ही में उन डायरेक्टर्स की भी बात करेंगे जो आज भी अंडररेटेड है। वेल, आज के टाइम पर साउथ फिल्मों को लोग बॉलीवुड फिल्मों से ज़्यादा देखना पसंद करते हैं और ये बदलाव 2015 की फिल्म बाहुबली से आया था और लोगों ने पहली बार एस एस राजामौली सर को उस फिल्म से नोटिस किया और फिर उन्होंने उसी हिसाब से राजामौली सर की पिछली फिल्मों को भी देखना शुरू कर दिया था। हालांकि राजामौली से पहले भी एक section ऑफ ऑडियंस शंकर और मणिरत्नम जैसे साउथ डायरेक्टर्स को ऑलरेडी पहचानती थी, लेकिन सबसे बड़ा रिवोल्यूशन देखा जाए तो राजामौली सर ने ही लाया था। और आज के टाइम पर Lokesh Kanagaraj, Atlee Kumar, Sandeep Reddy Vanga और Prashanth Neel का स्टारडम भी बहुत ही ज़्यादा नेक्स्ट लेवल पर पहुंच चुका है। लेकिन मेरे हिसाब से अब ये डायरेक्टर्स थोड़े से ओवररेटेड हो गए हैं और मेरे पास इसके पीछे के कई सारे रीजंस भी है। तो सबसे पहले हम एटली की बात करें तो वो डायरेक्टर शंकर के असिस्टेंट डायरेक्टर रह चुके हैं और 2013 की फिल्म राजा रानी से उन्होंने अपना डेब्यू किया था और उसके बाद उन्होंने अपनी ज़्यादातर फिल्में थलापति विजय के साथ ही बनाई थी, जिनमें थेरी, मर्सल और बिगिल जैसी फिल्में शामिल हैं। और उनकी आखिरी फिल्म थी जवान। लेकिन अगर आपने एटली की सारी फिल्में देखी है तो आपने इस बात को ज़रूर नोटिस किया होगा कि जवान फिल्म थेरी, मर्सल और बिगिल का टोटल मिक्सचर लगती है। देखा जाए तो जवान का इंटरवल ब्लॉक पूरे तरीके से मर्सल से काफ़ी ज़्यादा सिमिलर था। वहीं जवान के अंदर बिगिल की तरह ही वुमन एम्पावरमेंट को दिखाने की कोशिश की गई थी और उनकी हर फिल्म में फिल्म का लीड हीरो डबल रोल में नजर आता है, जिसमें बाप बेटे का सेंटीमेंट दिखाया जाता है। और उन डबल रोल्स में भी फादर का कैरेक्टर जो होता है वो पूरे तरीके से बेटे के कैरेक्टर को पूरी तरह ओवरशेडो कर देता है और उनकी हर फिल्म में एक जैसी स्टोरी लाइन देखने को मिलती है। लेकिन अब उम्मीद करते हैं कि उनकी आने वाली फिल्मों में वो कुछ नया ट्राई करेंगे। वेल, अब Sandeep Reddy Vanga की बात करें तो एनिमल की रिलीज़ के बाद वो काफ़ी ज़्यादा चर्चा में बने हुए हैं और मेरे हिसाब से उनकी फिल्म मेकिंग काफ़ी लोगों को पसंद आती है तो काफ़ी लोगों को पसंद नहीं आती, क्योंकि वो अपनी फिल्मों को वायलेंस के नाम पर बेचते हैं और उनकी फिल्मों में रियलिटी में वायलेंस से ज़्यादा वल्गैरिटी होती है। और Sandeep Reddy Vanga ने अपने करियर में अब तक तीन फिल्में बनाई है, अर्जुन रेड्डी, कबीर सिंह जो कि अर्जुन रेड्डी का रीमेक थी, और एनिमल। और क्रिटिक्स ने इन तीनों ही फिल्मों को काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया था, लेकिन फिर भी इन तीनों ही फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी तगड़ा कलेक्शन किया।
वैसे देखा जाए तो वंगा की फिल्मों के कैरेक्टर्स हमेशा काफ़ी ज़्यादा टॉक्सिक होते हैं, जो कि रियल वर्ल्ड में काफ़ी ज़्यादा इरिटेटिंग से फील होते हैं। वहीं उनकी फिल्मों में जिस तरीके से फीमेल कैरेक्टर्स को प्रेजेंट किया जाता है वो काफ़ी ज़्यादा वल्गर लगता है। मतलब कि उनकी फिल्मों में हीरो जो चाहे वो हीरोइन से करवा सकता है और एनिमल में तो उन्होंने वल्गैरिटी की सारी हदें पार कर दी थी। And according to me now Vanga is the worst and most toxic director in Indian cinema, जहां पर वो अपनी फिल्मों में वल्गैरिटी को वायलेंस के नाम पर प्रमोट करते हैं। वैसे देखा जाए तो वायलेंट और वल्गर फिल्मों में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस होता है। जैसे कि विक्रम, जेलर और कैप्टन मिलर जैसी फिल्में वायलेंट तो थी, लेकिन उन फिल्मों में वल्गैरिटी बिल्कुल भी नहीं थी। हालांकि आपका वंगा को लेकर पर्सपेक्टिव मुझसे अलग हो सकता है, आपके लिए वंगा शायद किसी लेजेंड से कम ना हो, लेकिन मेरे लिए वंगा एक बहुत ही खराब डायरेक्टर है। वेल, इस लिस्ट में अगला नाम है Lokesh Kanagaraj का। वैसे तो लोकी की फिल्मों में हमें हमेशा काफ़ी अच्छा एक्शन और टाइट स्क्रीन प्ले देखने को मिलता है, लेकिन उनकी फिल्म मानागरम को छोड़ दे तो उनकी फिल्में कैथी, विक्रम और लियो ये सारी फिल्में हॉलीवुड से काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर्ड थी, जिसमें कैथी प्रिसेंट थर्टीन से काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर्ड थी। विक्रम के अंदर हमें काफ़ी सारे बैटमैन के रेफरेंस देखने को मिलते हैं, वह लियो तो हिस्ट्री ऑफ वायलेंस का ऑफिशियल रीमेक थी। वैसे मैं Lokesh Kanagaraj को इसीलिए भी थोड़ा सा ओवररेटेड कह रहा हूँ क्योंकि वो फिल्म के रिलीज होने से पहले कुछ ऐसे स्टेटमेंट्स देते हैं जिससे कि फिल्म काफ़ी ज़्यादा ओवर हाइप हो जाती है और बाद में वो फिल्म ऑडियंस की एक्सपेक्टेशन को बिल्कुल भी मैच नहीं कर पाती। जैसे कि लियो के रिलीज से पहले उन्होंने लियो के सेकंड हाफ को इतना ज़्यादा ओवर प्रमोट किया कि ऑडियंस सोच में पड़ गई कि आखिरकार ऐसा तो सेकंड हाफ में क्या होगा, लेकिन जब फिल्म रिलीज हुई तो फिल्म का सेकंड हाफ काफ़ी ज़्यादा खराब था और आज भी Lokesh Kanagaraj कभी कभार ऐसे स्टेटमेंट देते हैं जिससे कि उनकी आने वाली फिल्में ओवर प्रमोट हो जाती है। वैसे आपको Lokesh Kanagaraj overrated लगते हैं या नहीं, कमेंट्स में ज़रूर बताइए। अब हम Prashanth Neel के बारे में बात करें तो उन्होंने kgf से कन्नड़ा सिनेमा को पूरे तरीके से बदल दिया है, लेकिन फिर वो वही सारी चीज़ें रिपीट करते जा रहे हैं। मतलब कि उनकी फिल्म सलार उनके करियर की सबसे कमज़ोर फिल्म थी। सलार फिल्म के अंदर वो पूरे तरीके से kgf को कॉपी करने की कोशिश करते हैं और मुझे उनकी फिल्मों में दो चीज़ें बिल्कुल भी पसंद नहीं आती। एक तो ओवर द टॉप डायलॉग्स, मतलब कि सलार के टीजर में जो डायनासोर वाला डायलॉग था वो इतना ज़्यादा क्रिपी और फनी था कि उसे सुनकर एलिवेशन की बजाय हंसी आती है। और दूसरा, उनकी फिल्मों का एक्शन इतना ज़्यादा चॉपी होता है कि किसने किसको मारा ये बिल्कुल भी पता नहीं चलता और उनकी फिल्मों का एक्शन बिल्कुल भी क्लियर नज़र नहीं आता। मतलब कि एक्शन के टाइम पर इतने सारे कट्स लगाए जाते हैं कि एक्शन को देखने में बिल्कुल भी मज़ा नहीं आता। बस वो आखिर में सीन अच्छा लगे इसलिए एक ऐसा फ्रेम स्क्रीन पर स्लो मोशन के साथ प्रेजेंट करते हैं कि वो दिखने में काफ़ी ज़्यादा स्टाइलिश लगे, जिससे कि ऑडियंस उसको एंजॉय कर पाए। और यही सारी चीज़ें Prashanth Neel को ओवररेटेड बनाती है। I hope कि वो फ्यूचर में डायलॉग्स और एक्शन सीक्वेंस को थोड़ा बेटर वे में प्रेजेंट करेंगे। इन सब Directors के अलावा कुछ ऐसे Directors भी हैं जिन्हें वो रिकॉग्निशन नहीं मिला जो वो डिजर्व करते हैं, जैसे कि जीतू जोसेफ जिन्होंने दृश्यम बनाई है, वेट्री मारन जिन्होंने चेन्नई सेंट्रल और असुरन जैसी मास्टरपीस फिल्में बनाई है, वहीं नेल्सन दिलीप कुमार, मारी सेल्वराज, पा रंजीत और राज बी शेट्टी जैसे कई और अंडररेटेड Directors हैं जिन्हें सही मायनों में पॉपुलैरिटी मिलनी चाहिए। सो, ये था Directors की उन चीज़ों के बारे में वीडियो जो उन्हें ओवररेटेड बनाती है। वेल, क्या आपको ये Directors ओवररेटेड लगते हैं और उन Directors में से कौन सा डायरेक्टर आपको सबसे ज़्यादा ओवररेटेड लगता है, कमेंट section में कमेंट करके ज़रूर बताइए। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। बाकी मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।